असलाम लेकूम वेलकुम टू देसी खाना आज हम बना रहे हैं मज़दार से तर्श्किश कुजीन इत्मिक इसके लिए हमें चाहिए होगा मैदा दोकक इस्ट एक खाने का चमर झाल करिछ खाने का तू झाल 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 यहाँ आप जोल आप आप यहाँ जाल यहाँ लोग जोग अब मैं इसको थोड़ी दिर के लिए रखूंगे तकर आदे ही हंते के लिए ताकि अची तरह से हमीर हो जब तक डौर राइस हो रही है हम इसकी फिलिंग बना लेते हैं मैं लिए है चिकंड ब्रेष्ट थे में अदा किलो और इसको बनाया है अगल के लिए और तौराइस है और तो प्लेख को लें अज़ता है तक भी तो इसको अगला है ताकि राइशा लागो जाए हो जाए हूं जुब को थो उच्छी को इसके लिए नदर होगी हैं और हमने अ यह थोड़ सी बाच गी थी तो मैंने 6 टेबल स्पून इसके ओपर मैं डाल दे ताकि जब मैं इसको बनाऊं तो यह ड्राइड राइना हूँ इसके लिए मुझे चाहिए होगा मखन यह अन्सॉलिड मखन है और मेरे पास है यह एक खाने का चमच म्यूनिस चाहिए होगा हमें कैचप चाहिए होगी एक खाने का चमच दूच चाहिए हमें यह मेरे पास है वान थर्द कब होगा वह हमें चाहिए सिर्का है मेरे पास एक खाने का चमच चिरी कॉलिक सॉस जो धर्मे बनाई हुई है और इसकी राइशव मैं किनी दफा बता चुकी हूँ तो यह मैं बटर मैल्ट हो गया है आप मैं इसमें अद्रक और रसन का पेश डालूगी आपने यह लो फ्लेम से और मीडियम से कम मैं आपने बनाना है आप जब इसको भून रहा हुए लसन अद्रको तो आपने चमच हलाते रहना क्योंकि बटर डाला है अगर आप छोड़ेंगे तो बटर आपका जल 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 अब मैंने इसको भून लिया है अप मैं इसके अंदर चिकन हैट करूंगी अब मैं एड करूंगी चिरी गॉलिप सॉस पोला सॉस अब मैं केचप और मिउनिस एड करूंगी इसको आपने अच्छे से मिक्स कर लेना है और जब आप इसके अंदर दूट एड करने लगेंगे तो आपने अपना फेट कोड़ा साथ तेज कर लेना है इसमें मैं आप दूट एड करूंगी और एक पिंच नम्मक और एक पिंच काली मिर्च का नम्मक एक पिंच काली मिर् इतना अच्छे से हो गया है और आपको इसको इस शेप में लेका रहे हैं इसमें जरा सभी नहीं है जूसी यह देखें एक्दम से टेंडर हो गया है और आपने इस वा में लेक्यान है अब मैं चुला बंद करते हूं ताकि जरा ठंडा हो जाए हुआ है झाल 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 इसको मैंने बना कर दस से पंदा मेंट के लिए मैकर वेफिक के अंदर रख दिया था अब इसके उपर मैंने अंडे की जर्दी झालो कर दो? मेरा ओवन के बारे मैं पहले भी बता चुकी हूँ मेरा ओवन के इसका है। तूएटी पर जाता है, अलेक्क्रिक आपका 1-80 पर जाता है, कोई लेक्रिक तो आप अपने ओवन का हूँद रीड करना, और अपने ओवन को देखके आप इसको ओवन मे रादेना। अगर आपको मेरी रेस्पी अच्छी लगी है तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक करना शेयर करना और अपना अपनी फैमली का बहुत ख्यान रखना अलाह अफीज अपना बाय आपको मेरी उनलाव छीजियर का फो तो उनलाह अब ख्याव करना आपको मेरी चैनल कि अव्यान आपको मेरी शया, लाक preOSS करना Ho